तो हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, नमस्कार आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel Desi Details Only के एक नई धमाकेदार वीडियो में। दोस्तों बेसिकली रोज़ हम लोग बात करते हैं कि personal loan के बारे में, कि personal loan kaise le सकते हैं, क्या प्रोसेस, मतलब कि अगर आप कुछ अमाउंट का personal loan लेते हैं, हमारे सब्सक्राइबर्स होते हैं वो हमारी वीडियो पे कमेंट कर रहे होते हैं, तो उस अमाउंट के हिसाब से हम उनको अमाउंट बताते हैं और बताते हैं पूरी डिटेल्स कि वो कैसे लोन ले सकते हैं, मतलब किसी बैंक से। तो लेकिन आज की थोड़ी डिफरेंट वीडियो है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कोई पर्सन है तो वो अपनी फाइनेंशियल ग्रोथ कैसे कर सकता है। मान लीजिए कि उसके पास कुछ पैसा नहीं है, उसका रोज़ का खाना रोज़ का कमाना है, लेकिन मैं आज की आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि कोई पर्सन अपने फाइनेंशियल ग्रोथ कैसे कर सकता है लोन लेके। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों सबसे मेन चीज़, दोस्तों हमने को बहुत दिनों से लगे थे, हमारी टीम लगी हुई थी पूरी, तो हम लोगों ने एक पूरी टीम बिल्ड की है और सभी बैंकों से कनेक्ट किया और मुंबई में हेड ऑफिस से, ब्रांचेस से, और जो ऑल ओवर इंडिया की पूरी ब्रांचेज हैं बैंकों की, उनकी हेड ब्रांच से, उनकी सी ओ वी ओ से सबसे कनेक्ट करने के बाद हमने एक चैनल बनाया जिसके साथ हाँ वो मदद करेगा आपको personal loan दिलाने में। देखिए आप हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, तो हम आपके लिए एक ऐसी चीज़ लेके आए हैं कि अगर आप को अगर लोन चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कीजिए और हम आपको लोन दिलाने की पूरी प्रोसेस आपको बताएंगे। तो उसी के लिए देखिए ये चीज़ है, लोन मुश्किल नहीं आसान है। बहुत से लोग दोस्तों सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं हमारे जो बैंक से जाते तो हैं पर उन्हें लोन नहीं मिल पाता है। तो उसी के लिए हमारा ये एक कॉन्टैक्ट नंबर हमने आपको दे रहे हैं, जिस पे आप कांटेक्ट करके आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। हम आपको Cibil score अगर आपका सही हुआ तो हम आपको लोन प्रोवाइड करा देंगे, वो भी बेस्ट बैंक से बेस्ट interest rate के हिसाब से जो आपके लिए बेस्ट होगा। और मतलब सारी चीज़ें आपका अच्छे से डिटेल में पहले देखेंगे कि आपके पास क्या Cibil score क्या है, और सारी चीज़ें डिटेल में चेक करने के बाद हम आपको आपका लोन प्रोवाइड कराएंगे, वो भी बेस्ट बैंक से और वो भी बेस्ट interest rate के साथ। ये नहीं कि दोस्तों आपको किसी भी बैंक से लोन मिला दिला दिया, हाई interest rate आप लग रहा है, लो interest rate आप लग रहा है, इससे कोई मतलब नहीं। हम आपकी पूरी कोशिश करेंगे आपका फ़ायदा कैसे करा सकते हैं। और दोस्तों ये हमारी एक Gmail आईडी है, Bestfinanserv710@gmail.com। यहाँ पे आप हमें कांटेक्ट कीजिए। सेम प्रोसेस जो आपका हम आपको Mobile no जो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है उस पर कराएंगे, वही सेम आप हमें Gmail पे भी कांटेक्ट करके पा सकते हैं।
अगर दोस्तों किसी को लोन चाहिए तो प्लीज़ दोस्तों हमें कांटेक्ट करिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है किसी बैंक से लोन लेने में तो भी हमें कांटेक्ट कीजिए, या कोई बैंक आपका लोन पास नहीं हो पा रहा है किसी बैंक से, या कोई भी प्रॉब्लम आ रही है किसी बैंक के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कीजिए। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं हम उस बात पे कि जो हम आपको आज बताने वाले हैं। तो इसके लिए दोस्तों आप हमेशा याद रखिएगा कि कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कैसे आप लोन लेने के बाद भी अपना पैसा बचा सकते हैं। सबसे पहला मेन पॉइंट आपको ये बताऊंगा, और जैसे जैसे मेरे मुझे मैं रिसर्च कर रहा हूँ कुछ बातें पता चलती हैं तो उस पर भी मैं आपको जो लो, लोन लेने पर आप कैसे फाइनेंशियल ग्रोथ बढ़ा सकते हैं उन पर बता दूँगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग अब जानते हैं कि आज के पे कि अगर आप लोन ले रहे हैं तो उस पर भी आप कैसे पैसा बचा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो SBI का personal loan है उसमें जो Rate of Interest लग रहा है दोस्तों वो लग रहा है आपको 11.05% से स्टार्टिंग हो रही है। मान लीजिए ये Rate of Interest 12% लगता है किसी पर्सन के लिए, ठीक है। एक एग्जांपल लेके चल रहे हैं और वो किसी बैंक से लोन यहाँ पे देख सकते हैं कितना मिनिमम लोन ले सकता है, पंद्रह हज़ार रुपये का मिनिमम लोन ले सकता है और मैक्सिमम लोन बीस लाख का ले सकता है। मान लीजिए अब कोई पर्सन यहाँ से बीस लाख रुपए का लोन लेता है, ये लोन है जो मैक्सिमम लोन है, और उसका Rate of Interest कितना स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे इलेवन पॉइंट जीरो फाइव से, उसका Rate of Interest twelve percent के आसपास बनता है। ये एग्जांपल मैंने आपको बताया। तो अब यहाँ पे वो पैसा कैसे बचा सकते हैं, तो इसके लिए हम लोग पहले पढ़ते हैं अपनी EMI Calculator link पर। तो इसके लिए दोस्तों हम लोग आ चुके हैं EMI Calculator link पर। दोस्तों EMI Calculator link basically इसका मतलब होता है कि अगर आप कोई लोन लेने जा रहे हो उसकी जो मंथली EMI आएगी वो क्या आएगी वो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो अगर इन फ्यूचर अगर आप लोन लेने के प्लान बना रहे हैं तो हमेशा याद रखिएगा कि EMI Calculator पे से आप अपनी मंथली EMI calculate कर लीजिएगा। आप हमें नीचे वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा कि किस, या हमें मेरी किसी भी वीडियो पे कमेंट करके हमें आप बैंक का नाम बता दीजिए, अपने लोन अमाउंट बता दीजिए, अपना Cibil score बता दीजिए। हम आपको पूरी डिटेल में वीडियो बताएंगे आपकी कितनी मंथली EMI बनेगी, कितनी सैलरी है आपकी, क्या आप लोन ले सकते हैं क्या नहीं, सारी डिटेल में बताएंगे। तो ये स्टेप याद रखिएगा, अगर आप लोन लेने जा रहे हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी डिटेल्स बता दीजिएगा। डिटेल्स क्या क्या होंगी आपकी, आपका नेम होना चाहिए, आपका Cibil score होना चाहिए, आपकी मंथली सैलरी होनी चाहिए, और आपकी जो एज रिक्वायरमेंट की बात करेंगे वो क्या होगी, और आपको लोन अमाउंट कितना चाहिए वो, ये सारी डिटेल्स हमें बता दीजिएगा। हम आपको EMI Calculator बता देंगे डिटेल में सारी वीडियो कि आप कैसे लोन ले सकते हो, कितना लोन ले सकते हो आप, सारी चीज़ें डिटेल में। तो अभी यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे हमारा personal loan था, कितने का था, बीस लाख रुपए का। बीस लाख का personal loan यहाँ पे एंटर कर दिया। Rate of Interest कितना, बारह परसेंट लग रहा था, एग्जाम्पल हम लोगों ने लिया था।
तो बारह percent rate of interest. Loan tenure अभी मान के चलते हैं उसने पाँच सालों के लिए लोन लिया। अब यहाँ पे देख सकते हैं उसकी जो मंथली जो मंथली EMI बनेगी वो दो लाख के लोन पे कितनी बन रही है, लगभग पैंतालीस हज़ार रुपये आ, आ जाती है। और उसका इंटरेस्ट अमाउंट कितना लग रहा है, छः लाख सत्तर हज़ार रुपये। इसी चीज़ को यहाँ पे वो कैसे पैसा बचा सकते हैं, देखिए अगर यहाँ पे उसने पाँच सालों के लिए लोन लिया था, चार सालों के लिए ले लें, यहाँ पे देखिए उसकी मंथली EMI कितनी बढ़ी, सात हज़ार बढ़ी, लेकिन अब वो पैसा कितना बचा रहा है, एक लाख रुपए। सात हज़ार रुपये की EMI बढ़वा के जब कोई पर्सन एक लाख रुपए बचा सकता है, कितना इजी हो जाता है। लेकिन ये सबके लिए मैं जानता हूँ कि पॉसिबल नहीं है, कुछ लोगों की सैलरी नहीं होती है ज़्यादा। लेकिन अभी यहाँ पे हम लोग चेक करते हैं, मान लीजिए किसी की सैलरी, मतलब किसी ने लोन लिया एक लाख रुपए का, ठीक, लोन अमाउंट इंटरेस्ट वही सेम लग रहा था, उसने पाँच सालों के लिए लिया, मंथली में कितनी निकल के आया उसकी दो हज़ार दो सौ चौबीस रुपये। टोटल इंटरेस्ट कितना लग रहा है, तैंतीस हज़ार रुपये लग रहा है उसका अभी फ़िलहाल, ठीक। अब देखिए दोस्तों वही ये लोन दो सालों के लिए लेता है, मंथली में उसकी कितनी में निकल के आती है, चार हज़ार सात सौ बारह, चार सौ सात रुपये, लेकिन टोटल इंटरेस्ट अमाउंट कितना निकलता है, तेरह हज़ार रुपये। तो मेरे कहने का मतलब दोस्तों ये है कि आप हमेशा याद रखिएगा अपना सैलरी के हिसाब से अपनी मंथली EMI बनवाइएगा। ये चीज़ तो फर्स्ट पे रखिएगा कि अपनी जो आपकी सैलरी हो, ये मत सोचिए कि ज़्यादा EMI बनवाएंगे, ठीक, तो पैसा कम लगेगा। लेकिन मेरे जो आज की वीडियो कहने का मोटिव था कि जिसमें मैंने जो आपको बताया, ये बताया था कि आप जब लोन लेने जाएं तो कोशिश करिएगा आप कितने कम से कम समय अपने लोन को ख़त्म करा सकें। इससे आपको पैसा बचाने में आसानी होगी, जो आपका इंटरेस्ट अमाउंट बनेगा वो बच जाएगा आपका। इसके चक्कर में आप ये याद रखिएगा कि अभी आप जो अपनी मंथली EMI बनवाएं, ये कम समय में क्लियर आउट करने के चक्कर में आप ये मत भूल जाए कि आपकी सैलरी कितनी है। तो हमेशा आप अपनी सैलरी के हिसाब से ही अपनी मंथली EMI बनवाइएगा। तो आशा करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, यूज़फुल लगी होगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर दोस्तों आपको भी अगर लोन चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा, हम उस पर आपकी डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे।